दोस्तों, आप यदि अपने ब्रांड के नाम से पाउच प्रिंट करवाने की सोच रहे हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए ही है। आज के इस वीडियो में ब, मैं बताऊंगा कि पाउच प्रिंट करवाने में मिनिमम कितनी कॉस्टिंग आएगी, कितना खर्चा आएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक स्पेशल ऑफर। जी हाँ दोस्तों, मैं एक पेंसिल आर्टिस्ट हूँ और इस तरह के pencil sketch portrait मैं अपने आर्ट वाले चैनल में बनाता हूँ और उनका वीडियो अपलोड करता हूँ। तो आप लोग यदि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और मेरे लेटेस्ट अपलोड किए हुए वीडियो पर कमेंट करते हैं तो कमेंट ट्रैकर के माध्यम से मैं प्रत्येक सप्ताह एक सब्सक्राइबर को चुनूंगा और उसके द्वारा भेजी हुई फ़ोटो की स्केच बना के मैं उसका वीडियो अपने इस चैनल में अपलोड करूंगा। लेकिन उसके लिए मैंने टारगेट रखा है मिनिमम 1500 सब्सक्राइबर्स का। तो दोस्तों, यूट्यूब के सर्च बार में आप टाइप करेंगे Art By Ranjit तो मेरा चैनल मिल जाएगा। वहाँ से आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अब शुरू करते हैं आज का pouch printing का वीडियो। दोस्तों, आप किसी भी कंपनी से पाउच प्रिंट करवाते हैं तो उनकी एक मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी होती है, जैसे 500 किलोग्राम या 1000 किलोग्राम, और जो पीस में बनाते हैं उनकी 10,000 पीस और ऊपर लाख पीस तक उनकी मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी होती है। उसके नीचे वो लोग पाउच प्रिंट नहीं करते हैं। तो हम मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी 500 किलोग्राम ले लेते हैं। अब बात करते हैं प्राइस की। तो पाउच की क्वालिटी के हिसाब से 200 रुपये से लेकर ऊपर 500 रुपये, 1000 रुपये तक पर किलोग्राम के हिसाब से पाउच प्रिंट करने की रेट होती है। अब मान लीजिए आपको एक किलोग्राम साइज़ के पाउच प्रिंट करवाने हैं तो यहाँ पर हम मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी ले लेते हैं 500 किलोग्राम और मिनिमम प्राइस लेते हैं 200 रुपये पर किलो। तो एक किलो साइज़ के पाउच प्रिंट करवाने में आपकी सिर्फ Printing Cost पड़ेगी एक लाख रुपए, और इसमें और भी खर्चा जोड़ा जाएगा, वो जोड़ा जाएगा सिलेंडर का। दोस्तों, सिलेंडर लोहे के पाइप होते हैं जिनके ऊपर तांबे की कवरिंग होती है और उसके ऊपर आपकी डिज़ाइन के हिसाब से उनमें नक्काशी की जाती है, उनको इंग्रेव किया जाता है, उनमें बहुत ही बारीक छेद किए जाते हैं और इन छेद का काम होता है स्याही को, प्रिंटिंग इंक को लेके पॉलीथीन पर, पॉलिस्टर पर छोड़ देना। तो पाउच प्रिंट करवाने के लिए आपने जो डिज़ाइन बनाई है उसमें जितने कलर है उतने आपको सिलेंडर बनवाने पड़ेंगे। मान लीजिए आपने जो डिज़ाइन बनाई है उसमें चार कलर है तो आपको चार सिलेंडर बनवाने पड़ेंगे। एक सिलेंडर की कॉस्टिंग पड़ती है पंद्रह हज़ार रुपये। तो आपने यदि चार सिलेंडर बनवाए हैं तो उसकी कॉस्टिंग पड़ेगी साठ हज़ार रुपये।
तो एक किलो साइज़ का पाउच प्रिंट करवाने में आपकी सिलेंडर के साथ कॉस्टिंग पड़ेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। अब बात करते हैं 500 ग्राम और 250 ग्राम के साइज़ के पाउच की। तो दोस्तों, आपको 500 ग्राम के साइज़ के पाउच बनाने हैं तो उनके लिए भी अलग सिलेंडर बनेगा और 250 ग्राम के पाउच बनाने हैं तो उनके लिए भी अलग से सिलेंडर बनेगा। तो दोस्तों, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह कम सिलेंडर यूज़ करके आप ज़्यादा कलर वाले पाउच प्रिंट करवा सकते हैं, ज़्यादा कलर वाली डिज़ाइन बनवा सकते हैं। और तो जैसा कि मैंने बताया, चार अलग अलग कलर के लिए चार सिलेंडर बनाने पड़ेंगे और तीन अलग अलग साइज़ के लिए कुल मिला के बारह सिलेंडर आपको बनाने पड़ेंगे और बारह सिलेंडर की कॉस्टिंग पड़ेगी एक लाख अस्सी हज़ार रुपये।
तो आपके पाउच की डिज़ाइन में यदि चार अलग अलग कलर है और आप एक ही डिज़ाइन में तीन अलग अलग साइज़ के पाउच प्रिंट करवा रहे हैं तो आपकी कुल कॉस्टिंग पड़ेगी चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, जो कि लगभग पाँच लाख रुपए के आसपास है। तो दोस्तों, यदि आपका बजट कम है तो आप पहले एक ही साइज़ का पाउच प्रिंट करवाएँ, जिस साइज़ की मार्केट में खपत ज़्यादा है। बाद में आप दूसरे साइज़ में भी पाउच प्रिंट करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह कम सिलेंडर यूज़ करके आप ज़्यादा कलर वाली डिज़ाइन बनवा सकते हैं और साथ ही ये भी बताऊंगा कि किस तरह एक सिलेंडर यूज़ करके आप अपने ब्रांड के नाम का पाउच प्रिंट करवा सकते हैं। तो दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटे का निशान दबा के ऑल वाला ऑप्शन ओके कर दें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और हाँ, मेरे आर्ट वाले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। Have a nice day.